Hello everyone, welcome to Gyan Punj with SK. तो हमने पिछले क्लास में महात्मा गांधी का प्रैक्टिकल फाइल कैसे बनाते हैं वो देखा था, और आज हम लोग रविन्द्रनाथ टैगोर का प्रैक्टिकल फाइल कैसे बनाते हैं वो देखेंगे। और ये B.Ed first semester में काफ़ी सहायक होगा आप लोगों के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं ये कहूँगी कि आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को जिसने सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग पहले क्या लिखेंगे, प्रैक्टिकल फाइल बनाते टाइम रविन्द्रनाथ टैगोर की अंतर्वस्तु, ठीक है। और उसके बाद फिर जो है इंडेक्स है उसको बनाएंगे, और इंडेक्स बनाते टाइम लिखेंगे उनका पहला, मतलब जो पीछे लिखे रहेंगे उसको हम लोग लिखेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे लिखा है फर्स्ट में लिखेंगे संक्षिप्त जीवन परिचय, ठीक है। यहाँ पे टाइटल लिखेंगे, पेज नंबर लिखेंगे और फिर रिमार्क, सीरियल सीरियल नंबर हो गया। फिर ऐसे ही लाइन से चलते जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला हो जाएगा संक्षिप्त जीवन परिचय, फिर सेकंड में जो हो जाएगा जीवन दर्शन, थर्ड शिक्षा दर्शन, फिर फोर्थ में हो जाएगा शिक्षा दर्शन के आधारभूत सिद्धांत, फिफ्थ शिक्षा का अर्थ, फिर सिक्स हो जाएगा शिक्षा का उद्देश्य, सेवन शिक्षा का पाठ्यक्रम, फिर एट शिक्षण पद्धति, फिर नाइन विश्व भारती विश्वविद्यालय, मतलब रविन्द्रनाथ टैगोर ने विश्व भारती विश्वविद्यालय का स्थापना किया था। उसके बाद में फिर टेंथ हो जाएगा टैगोर की शिक्षा में योगदान, फिर निष्कर्ष में आ जाएंगे। तो यहाँ से चलिए शुरू करते हैं। तो पहले हम लोग लिखेंगे प्राकथन। तो यहाँ पे प्राकथन क्या है कि प्रस्तुत प्रयोजन कार्य रविन्द्रनाथ टैगोर जी के वर्तमान के विशेष संदर्भ में शिक्षा के आयोजन से संबंधित है। और फिर आगे चलेंगे, नवीन सामाजिक अवस्था निर्माण में इस प्रकार की शिक्षा के माध्यम से विभिन्न प्रकार की आवश्यकताओं को दूर किया जा सकता है। पर मनुष्य निर्माण में आध्यात्मिक ज्ञान पर ज़्यादा जोर दिया गया है। फिर यहाँ पे इस परियोजना कार्य में रविन्द्रनाथ टैगोर जी के आधुनिक शिक्षा के संबंध में विवेचना की गई है। इसमें रविन्द्रनाथ टैगोर जी के दर्शन के बारे में अध्ययन किया गया है। रविन्द्रनाथ टैगोर भारत के एक महान दार्शनिक, समाज सुधारक एवं शिक्षा चिंतक हुए हैं। फिर उनका जो उन्होंने कहा है उसको लिखेंगे। तो यहाँ पे लिखे, उन्होंने बोला है कि उच्च शिक्षा वो नहीं है जो हमें सिर्फ जानकारी देती है, बल्कि वह है जो हमारे जीवन को सफलता का एक नया आयाम देती है। फिर आगे चलेंगे और फिर यहाँ पे उनका फिगर चिपकाएंगे और उसके बाद फिर शुरू करेंगे। लिखे हैं सात अगस्त उन्नीस सौ इकतालीस को इस महान दार्शनिक, चिंतक, कलाकार, शिक्षा शास्त्री का देहावसान हो गया। फिर टैगोर जी दुनिया के पहले ऐसे कवि हैं जिन्होंने दो देशों के राष्ट्रगान की रचना की, जिसमें भारत का राष्ट्रगान जन गण मन और बांग्लादेश का राष्ट्रगान अमार सोनार बांग्ला। इस दोनों की रचना किसने की है? रविन्द्रनाथ टैगोर ने। फिर आगे चलते जाएंगे और फिर यहाँ पे उनका कोटेशन लिखेंगे। और यहाँ पे जितना अच्छा फाइल सजाएंगे उतना ही अच्छा नंबर मिलेगा। तो यहाँ पे फिर कोटेशन लिखेंगे, बर्तन में रखा पानी हमेशा चमकता है और समुद्र का पानी हमेशा गहरे रंग और स्पष्ट का होता है। लघु सत्य के शब्द हमेशा स्पष्ट होते हैं, महान सत्य मौन रहता है। किसने कहा था? रविन्द्रनाथ टैगोर ने।
जैसे मैंने फाइल सजाया वैसे ही आप लोग भी सजाइएगा। तो फिर अब आगे चलते हैं, फिर लिखेंगे टैगोर जी का जीवन दर्शन। यहाँ पे टैगोर जी ईश्वर को सर्वोच्च मानव मानते मानते थे। वे ईश्वर सत्ता में विश्वास रखते थे। वे ईश्वर को कभी साकार तो कभी निराकार मानते थे। वे सृष्टि को ईश्वर की अभिव्यक्ति के रूप में मानते थे। वे आदर्शवादी दर्शन तथा सत्यम शिवम सुंदरम जैसे आध्यात्मिक मूल्यों को मानते थे। वे मानव मानव के बीच में पाए जाने वाले विभेदों की निंदा करते थे। उन्होंने निर्धनता एवं अस्पृश्यता को हटाने पर अधिक बल दिया। वे दार्शनिक समाज सुधारक के साथ साथ प्रखर राष्ट्रवादी भी थे। फिर आगे यहाँ पे फिर कोटेशन लिखेंगे और मैं दिखा दे रही हूँ, आप लोग कोटेशन लिखते जाइएगा। फिर यहाँ पे टैगोर जी का शिक्षा दर्शन। टैगोर जी का विश्वास था कि शिक्षा प्राप्त करते समय बालक को आवश्यक है। वे चाहते थे कि बालक समाज तथा प्रकृति दोनों से सीखे। चाहते थे कि बालकों में विश्व बंधुत्व की भावना और दृष्टिकोण का विकास हो। मूल रूप से चाहते थे कि बालकों को वास्तविक जीवन की शिक्षा प्राप्त हो तथा उनका दृष्टिकोण संकीर्णता से ऊपर उठकर राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय भी बने। फिर यहाँ पे आगे है कि टैगोर जी का कहना था कि शिक्षा जीवन के फलस्वरूप होनी चाहिए। यदि शिक्षा वास्तविक जीवन से अलग हो जाएगी तो समाज को इससे कोई लाभ नहीं मिलेगा। फिर यहाँ पे फिर उन्होंने टैगोर जी ने जो लिखा है उसको लिखे हैं। यहाँ पे प्रकृति प्रकृति के पश्चात बालक को सामाजिक व्यवहार की धारा के संपर्क में लाना चाहिए। फिर आगे यहाँ पे हो जाएगा टैगोर के शिक्षा दर्शन के आधारभूत सिद्धांत। यहाँ पे है शिक्षा बालकों की अंतर्निहित शक्तियों का विकास करके उनके व्यक्तित्व व्यक्तित्व का सर्वांगीण विकास करे। शिक्षा एवं गतिशील होना चाहिए। फिर यहाँ पे आगे हो जाएगा बालकों की शिक्षा का माध्यम उनकी मातृभाषा होनी चाहिए। कोटेशन देख लीजिए और ऐसे ही लिखते जाइएगा। और फिर यहाँ पे फिर इसको भी देख लीजिए, जैसे मैं सजाई हूँ वैसे ही सजाइएगा। फिर यहाँ पे आगे चलेंगे। यहाँ पे छात्रों में अभिनय, चित्रकला, संगीत आदि योग्यताओं का विकास करना चाहिए। फिर भारतीय बालकों को भारतीय शिक्षा मिलनी चाहिए। बालकों की शिक्षा नगर से दूर प्रकृति के प्रांगण में होनी चाहिए। बालकों को शिक्षा देने के लिए उनके पाठ्यक्रम में भारतीय दर्शन और सामाजिक आदर्शों को स्थान मिलना चाहिए। फिर आगे यहाँ पे चलेंगे तो आगे हो जाएगा बालकों को पाठ्य पाठ्य पुस्तकों द्वारा ज्ञान प्राप्त करने के लिए बाध्य न किया जाए, बल्कि उसे प्रत्यक्ष स्रोतों से ज्ञान प्राप्त करने के लिए अवसर प्रदान किए गए। उपरोक्त सिद्धांतों को टैगोर जी ने स्वयं द्वारा स्थापित शांति निकेतन में व्यवहारिक रूप दिया। फिर यहाँ पे शिक्षा का अर्थ लिखेंगे और शिक्षा का अर्थ टैगोर ने शिक्षा शब्द का व्यापक अर्थ में प्रयोग किया है। उनके शब्दों में सर्व शिक्षा सर्वोच्च शिक्षा वही है जो संपूर्ण सृष्टि से हमारे जीवन का सामंजस्य स्थापित करे। टैगोर ने शिक्षा में प्राचीन भारतीय आदर्श को स्थान दिया है। यह आदर्श सा विद्या या विमुक्त है, अर्थात शिक्षा मनुष्य को आध्यात्मिक ज्ञान देकर उसे जीवन और मरण से मुक्ति प्रदान करती है। फिर आगे चलेंगे और आगे टैगोर ने स्वयं लिखा है, सच्ची शिक्षा संग्रह किए गए लाभप्रद ज्ञान के प्रत्येक अंग के प्रयोग करने में उस अंग के वास्तविक स्वरूप को जानने में और जीवन में और ये सच्चे आश्रय का निर्माण करने में है। फिर यहाँ पे शिक्षा के उद्देश्य हो जाएगा, यहाँ पे शिक्षा के उद्देश्य लिखेंगे और फिर आगे लिखेंगे टैगोर के अनुसार शिक्षा के उद्देश्य निम्नलिखित हैं। तो चलिए अब उसको देखते हैं। यहाँ पे शारीरिक विकास हो जाएगा। शारीरिक विकास, टैगोर का विश्वास था कि स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मानव मन का विकास निवास होता है, अतः उन्होंने इस बात पर बल दिया कि बालक का शारीरिक विकास करना शिक्षा का प्रथम उद्देश्य है। कहना था कि शारीरिक विकास के लिए यदि आवश्यकता हो तो अध्ययन को सब कुछ समय के लिए छोड़ देना चाहिए। विकास के लिए टैगोर ने पेड़ों पर चढ़ने, बाल तालाबों में गोता लगाने, खेलकूद, व्यायाम और पौष्टिक भोजन पर बल दिया। फिर आगे चलेंगे, आगे यहाँ पे फिर मानसिक विकास हो जाएगा। मानसिक विकास, टैगोर ने लिखा है कि पुस्तकों की अपेक्षा प्रत्यक्ष रूप से जीवित व्यक्ति को जानने का प्रयास करना ही सच्ची शिक्षा है। इससे कुछ ही ज्ञान प्राप्त नहीं होता, जानने की शक्ति का इतना विकास हो जाता है जितना व्याख्यानों से असंभव है। फिर हम फिर आगे चलेंगे और फिर यहाँ पे इसको सजाएंगे और उनके शिक्षा का जो भी उद्देश्य है उसको लिखकर सजाएंगे। तो यहाँ पे शिक्षा के उद्देश्य उनका मानसिक विकास, समस्त शक्तियों का विकास, फिर अंतर अंतर्राष्ट्रीय दृष्टिकोण का विकास, फिर राष्ट्रीयता का विकास, फिर नैतिक एवं आध्यात्मिक विकास, फिर शारीरिक विकास। इसको सजा कर लिख देंगे। फिर जो लिखे हैं उद्देश्य वही यहाँ पे फिर थर्ड नंबर वाला आप लोगों का आ गया नैतिक एवं आध्यात्मिक विकास। तो यहाँ पे आदर्शवादी होने के नाते टैगोर ने इस बात पर भी बल दिया कि शिक्षा का उद्देश्य नैतिक तथा आध्यात्मिक करना है। नैतिक शिक्षा के विषय में उन्होंने अपने लेखों में अनेक नैतिक तथा आध्यात्मिक मूल्यों पर प्रकाश डाला है। उनको प्राप्त करने के लिए अनुशासन, शांति, धैर्य, नम्रता, ज्ञान को परम आवश्यक बताया है। फिर यहाँ पे आगे चलेंगे, फिर है यहाँ पे समस्त शक्तियों का विकास। तो यहाँ पे समस्त शक्तियों का विकास हो जाएगा। टैगोर का यह मानना था कि बालक के समस्त सुसुप्त शक्तियों का विकास करना ही शिक्षा का मूल उद्देश्य है। टैगोर एक महान व्यक्तिवादी व्यक्तिवादी थे, अतः वे व्यक्ति को संपूर्ण विकास को विशेष महत्व देते थे। फिर यहाँ पे फिफ्थ नंबर हो जाएगा राष्ट्रीयता का विकास। टैगोर राष्ट्रवादी होने के नाते शिक्षा को राष्ट्रीय का उत्तम साधन मानते थे। उन्होंने अपने विचारों, लेखों और कविताओं के द्वारा व्यक्तियों को राष्ट्र प्रेम की ओर आकर्षित किया और उन्हें राष्ट्रीय एकता की अनुभूति कराई। फिर यहाँ पे आप लोगों का थर्ड नंबर हो जाएगा अंतर्राष्ट्रीय दृष्टिकोण का विकास। टैगोर अंतर्राष्ट्रीय समाज के समर्थक थे और विश्व में एकता स्थापित करना चाहते थे, अतः वे बालकों को अंतर्राष्ट्रीय समाज के बंधन में बांधना चाहते थे। फिर आगे चलेंगे और यहाँ पे आप लोगों का हो गया शिक्षा का पाठ्यक्रम। फिर देखेंगे टैगोर पूर्ण मानव को विकसित करना चाहते थे। इस महान उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए उन्होंने भारतीय विद्यालयों के पाठ्यक्रम को दोषपूर्ण बताया और एक व्यापक पाठ्यक्रम बनाने का सुझाव दिया, जिससे बालक के जीवन के सभी पक्षों का विकास हो सके। उनके अनुसार पाठ्यक्रम में कुछ मुख्य विषय और क्रियाएं निम्न हैं। फर्स्ट यहाँ पे देखिए विषय हो गया इतिहास, भूगोल, साहित्य, विज्ञान आदि। सेकंड हो जाएगा क्रियाएं, नाटक, भ्रमण, बागवानी, प्रयोगशाला कार्य, ड्राइंग ड्राइंग, मौलिक रचना, क्षेत्रीय अध्ययन आदि। फिर अतिरिक्त पाठ्यक्रम क्रियाएं, खेलकूद, समाज सेवा, छात्र स्वशासन आदि। फिर यहाँ पे हो जाएगा डॉक्टर मुखर्जी के अनुसार दृष्टिकोण से टैगोर की शिक्षा संस्थानों में लागू किया जाने वाला पाठ्यक्रम क्रिया प्रधान पाठ्यक्रम रहा है। फिर यहाँ पे आगे चलते हैं और आगे फिर यहाँ पे हम लोग कोटेशन लिखेंगे शिक्षण पद्धति, और कोटेशन लिखने के बाद यहाँ पे आप लोग देख लीजिए। फिर यहाँ पे आगे चलेंगे और फिर यहाँ पे लिखेंगे शिक्षण पद्धति। टैगोर ने अपनी शिक्षण पद्धति के या विधि के निम्न प्रमुख सिद्धांत बताए हैं। पहला हो जाएगा भ्रमण के समय पढ़ना, वाद विवाद तथा प्रश्नोत्तर विधि, क्रिया द्वारा शिक्षण, मातृभाषा द्वारा शिक्षण, फाइव खेल कूद द्वारा शिक्षण और आगे हो जाएगा स्वानुभव द्वारा शिक्षण। फिर आगे चलेंगे, आगे अब हो जाएगा यहाँ पे आएगा टैगोर की शिक्षा में योगदान। शिक्षा के क्षेत्र में टैगोर की शिक्षा में योगदान। शिक्षा के क्षेत्र में टैगोर के विचारों को महत्वपूर्ण स्थान है, जिसे निम्नवत स्पष्ट किया जा सकता है। टैगोर ने दर्शन और वास्तविक जीवन की परिस्थिति का समन्वय करके भारतीय शिक्षा में महान क्रांति उत्पन्न की है। सेकेंड नंबर, जीवन की पूर्णता के लिए टैगोर ने जो विद्या निर्मित किया है वह भारतीय और पाश्चात्य दोनों ही जीवन को स्पष्ट स्पर्श करता है। उसे आध्यात्मिकता आध्यात्मिकता और भौतिक दोनों का ही समन्वय है। फिर यहाँ पे आगे थर्ड नंबर, शिक्षा में स्वतंत्रता का टैगोर के दृष्टिकोण का विशेष महत्व है। उन्होंने बाल कहा कि बालक की शक्तियों के विकास में और व्यवहार में कोई भी बंधन नहीं होना चाहिए। फोर्थ नंबर, टैगोर ने भारतीय संस्कृति के आधार पर राष्ट्रीय शिक्षा की नींव डाली। फिफ्थ नंबर है, टैगोर ने फ्लोबेल, हल्बर्ट, ड्यूवी आदि शिक्षा शास्त्रियों की तरह बड़े मौलिक और आश्चर्य आश्चर्यमय ढंग से अपनी शिक्षा संबंधी विचारों का सफल प्रयोग किया। सिक्स नंबर, सौंदर्य बोध की शिक्षा और उसका दर्शन टैगोर की एक महत्वपूर्ण then है। उन्होंने सौंदर्य बोध की शिक्षा के लिए संगीत, चित्रकला, अभिनय, नृत्य, कविता आदि को शिक्षा में विशेष रूप से स्थान दिया है और कला, संगीत और काव्य में अपनी एक विशेष प्रणाली का प्रचलन किया है। फिर यहाँ पे निष्कर्ष निष्कर्ष यहाँ पे है रविन्द्रनाथ टैगोर और गांधी जी दोनों अच्छे दोस्त थे। टैगोर ने गांधी जी को महात्मा की उपाधि दी तो वही गांधी जी ने इन्हें गुरुदेव की उपाधि से अलंकृत किया। टैगोर जी ईश्वर को सर्वोच्च मानव मानते थे, वे अद्वैतवादी थे। कभी ईश्वर को साकार तो कभी निराकार मानते थे। टैगोर ने कहा कि मनुष्य केवल मनुष्य को ही से ही सीख सकता है। इन्होंने शिक्षण प्रक्रिया में बालक को महत्वपूर्ण बताया। कहा है कि यदि बालक को किताबी ज्ञान न हो न देकर व्यवहारिक ज्ञान दिया जाए तो उसका विकास अच्छा होगा। उन्होंने शिक्षण विधि में भ्रमण विधि और द्वारा सीखना, लर्निंग बाय डूइंग को प्रमुख स्थान दिया। ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय ने इन्हें डिलिट की उपाधि प्रदान की है। सांस्कृतिक मतभेद को खत्म कर सक, सक, एकता स्थापित करना चाहते थे। और यहाँ पे हमारा समाप्त होते हैं। और ये रविन्द्रनाथ टैगोर का प्रैक्टिकल फ़ाइल हो गया। और आगे मैं ड्रामा एंड आर्ट्स का प्रैक्टिकल फ़ाइल बनवाऊंगी। तब तक के लिए thanks. अगला वीडियो नेक्स्ट क्लास में। और चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करते रहिए।